मैं धीरे धीरे इसकी स्पीड गती जो है वो बढ़ाता जा रहा हूँ तो क्या हो रहा है अव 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 जो यहां दूर दूर लिखेते वो पास आते जा रहे हैं एना ऐसी धार चलती है यह और यह चलते चलते उल्टा त्रिकोन बनता है और उल्टा त्रिकोन बनके कहां इन्फिनिटी यानि अनंत और ओम प्रणवक्षर है वहीं से शुरू है उसी पर खत्म है तो इन्फिनिटी उसे ही कहते हैं कि वहीं से शुरू है और वहीं पर खत्म है उसका कोई अंत दूसरा नहीं है सरकल है उसका कोई स्टार्ट और कोई एंड नहीं है इन्फिनिटी है उ क्योंकि आठ वहीं बना हुआ है शुरू ही वहीं से हुआ है लाइव वीडियो कॉल क्लासेज मॉर्निंग वोकल रियाज सेशन्स रिकॉर्डड क्लासेज सब कुछ अविलिबल है संगीत धरा SPW पर अभी डाउनलोड कीजिए एंड्रोइड आयोस और डेक्स्टॉप तीनों अविलिबल है डाउनलोड कीजिए और घर बेटे सीखिए अब इन पांचों अक्षरों को आपका प्रनिंसियेशन एक तो सुधारी है फिर पूरी-पूरी सांस में बोलने का बताया मैंने फर्स्ट स्रेप मॉर्निंग वोकल रियाज मैंने जो हेडिंग पड़वाई थी उ एक ही अक्षर में, एक ही सांस में पांचों अक्षर हमारे आजाने चाहिए, कैसे आएगा? अब कौन सा अक्षर कितना लंबा बोलना है? ये कौन तै करेगा? ये तै करेगा आपकी सांस की unit कितनी है? यानि कितनी देर तक है? तो वो आपको नापनी है पहले तो कि on an average on an average आपकी सांस कितनी लंबी जाती है 20 सेकंड, 30 सेकंड, जितनी है उस accordingly आप डिवाइड कर दो कि आपके पांच अक्षर है तो एक अक्षर को कितनी सांस मिलेंगी ऐसा नहीं कि calculatively आपको जान बूच के उतना सेकंड गड़ी देखके गाना है नहीं, अंदाजन अंदाजन आप लगा लिजी कि हाँ ये 2 सेकंड निकल गए ये 3 सेकंड निकल गए ठीक है, अंदाजन हर एक अक्षर को आपको उतना सुर देना है ठीक है तो जैसे कि अभी मैंने बताए मेरी पूरी सांस में मैंने वो 5 अक्षर अपने आप डिवाइड कर लिए करके बता दीजिए मुझे एक ही सांस में 5 अक्षर और उसमें ये भी ख्याल रखना है कि जब दूसरा सुर बोलें जैसे दूसरा अक्षर बोलें तो सुर नहीं जाना चाहिए ऐसा नहीं कि ये प्रेशर नहीं देना है एक जैसा क्योंकि dort preparations का आकार बदल रहा है और कुछ नहीं तो सुर नहीं बदलना चाहिए गले से जो पिछ निकल रहा है वो समान सठीक एक जैसा करके देखें एक बार अब यह तो बहुत जल्दी हो गया यह आपकी पूरी सांस नहीं थी आदी सांस में ही अक्षर आ गए तो शुरुवाद ऐसे करनी है कि एक-एक अक्षर को टाइम मिलता रहे अब सुर लगाते समय दो चीजों का और खयाल रखा जाता है जेस्टर और पॉस्टर दोनों क्या जेस्टर हो रहे है यानि facial expressions कैसे है bodily gestures कैसे है यानि हाथ कहां है शरीर कैसा है और body posture कैसा है क्या हम ऐसे बैठे हुए है या हम ऐसे बैठे हुए है क्या हमारे कंधे एकदम ऐसे भी नहीं लूजन है normal है and back हमारी एकदम ऐसे straight भी नहीं कि छाती एकदम ही कड़ो को रही है नहीं normal back straight है है ना तो एक ही सांस में पांचों अक्षर लेने के लिए हमें पहले सांस को मापना जरूरी है कि हमारी सांस कितनी लंबी है जितनी लंबी होगी उसी according हम divide कर पाएंगे ठीक है इसमें हम ले को भी introduce करते हैं लेकिन अभी नहीं करेंगे क्योंकि अभी तक आपका ले का chapter जो है आगे नहीं बढ़ा है तो इसमें ले को introduce नहीं करेंगे वरना सीधी सीधी गनित बिठा के ले इंट्रड्यूस होती है इसमें अभी पहला step लिया था कि एक ही सांस में पांचों अक्षर लेने हैं अब दूसरा step आता है एक ही सांस में पांचों अक्षर को दो बार लेना है तो जाहिर से बात है divide इसका बदल जाएगा अब है ना हर सुर को हर अक्षर को समय कम मिलेगा तो क्या किया मैंने ये दो गुना कर दिया उसका ठीक है अगर मैं छोटा सा एक्जाम्पल लेके बताऊं अम् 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 यह पहला स्टेप था इसके बाद जब दूसरे स्टेप में आएंगे एक ही सांस में पांचों अक्षरों को तो अपनी सांस अनुसार आप उनकी गती जो है वो चेंज कर देंगे जैसे ऐसा ज़रूरी नहीं होगा कि हर बार वो एक ही जैसा है हमेशा आउओम की गती सेम रहे ऐसा नहीं है थोड़ा उपर नीचे होता रहेगा हम मशीन नहीं है और मेकानिकली हमने डिवाइड नहीं किया कि एक एक एक्षर को कितने सेकेंड्स देने है अनुमान लगा के कर रहे है फिर जब क्या किया अब इसको एक ही सांस में दो बार करना है यह हमारा सेकेंड स्टेप है ठीक है यह दूरा पड़ गया यह उपर आया इतने में मेरी सांस खत्म हो गई तो मुझे क्या करना पड़ेगा हलकी सी गती बढ़ानी पड़ेगी यह समस्या मेरी नहीं आएगी अगर मैंने इसे exact calculate कर लिया है अगर मेरी सांस को मैंने calculate कर लिया और एक टेंपो में मैंने अवो ओम को करना शुरू किया यहां हम यह कहेंगे कि हम रियाज में संगीत का जो grammatical portion है उसे introduce कर रहे हैं अगर मैंने जैसे आपको tempo मालूम है लए होती है एक दो तीन जैस्ट सपोज मैंने 40 का tempo लिया और उसमें मैं एक बार करना शुरू करूं ठीक है 40 का tempo हम metronome में एक बार लगा लेते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हम 40 के tempo में अगर करते हैं यह मैं मेरी according बता रहा हूँ आपको इस अभी tempo चूज़ कर सकते हैं एक दो तीन यह 40 का अगर tempo इसमें अगर शुरू करते हैं तो यह फिर भी ठीक था है ना इसमें क्या benefit मिला देखिए दौनों हर चीज़ को आपको बारीकी से माप के चलना होगा अक्षर बोलने के बाद सांस भी लेनी है क्योंकि पूरी सांस में खत्म कर रहे हो तो जाहिर बात है थोड़ी सी margin छोड़नी होगी दो सेकंड की मारजी ना आपको छोड़नी होगी है ना यह सारी चीज़ने ध्यान रखते हुए इस रयाज को करना है आपको अब यह देखिए अगर मैं गनिच से बताओ इसे पांच अक्षर कैसे गए दो गुना किया मने एक एक मात्रा में दो दो अक्षर बोलता गया तो यह एक तरीका है और दूसरा तरीका है अनुमान अनुमान से आप कर लीजे कभी दो बार आएगा कभी नहीं आएगा कभी डेड़ बार में खत्म हो जाएगा फिर सांस ले लोगे कभी दो से जादा हो जाएगा चलेगा वो कोई खलत तरीका नहीं है क्योंकि रियाज है मेडिटेशन है तो मेडिटेशन है जरूरी नहीं है कि आप एकदम रिदम में करो पर ये भी तरीका है दौनों धंग में आपको बता रहा हूँ कि एक है अनुमान से कर सकते हो और एक प्रॉपर गणित से कर सकते हो ठीक है अब दूसरा step मैंने क्या बताया एक ही सांस में पांचों अक्षर दो बार आ जैने चाहिए फिर धीमे धीमे इसी को बढ़ाना है यही अगले steps है इसको कोशिश कीजिए जितनी maximum बार आप ले सकें एक ही सांस में उतनी बार अभी मैंने हलकी सी स्पीड बढ़ाऊंगा तो दो से तीन बार चार बार लेने की कोशिश आ आ आ आ आ आ आ सब्सक्राइब करें इसकी स्पीड गती जो है वो बढ़ाता जा रहा हूं तो क्या हो रहा है जो यहां दूर दूर लिखेते वो पास आते जा रहे हैं ऐसी धार चलती है यह और यह चलते चलते उल्टा त्रिकोन बनता है और उल्टा त्रिकोन बनके कहां पहुंचता है यह ओम पर इसी को जितना जितना जल्दी आप बढ़ते जाओ, उतना बढ़ता जाएगा, ये संपून डाइमंड बनता है, यहां से आप देखें, अगर इसका आकार समझ सको, तो ये इन्फिनिटी का आकार बनता है, इन्फिनिटी यानि अनंत, और ओम प्रणवक्षर है, वहीं से शुरू है, उसी प आठ का आकार बनता है, इसी लिए आप ये देखिए कि आठ मातरा जो है वो आम इंसान जल्दी पकड़ लेता है, क्योंकि आठ वहीं बना हुआ है, शुरू ही वहीं से हुआ है, ठीक है, तो कैसे शुरू होता है, ओम, एक पॉइंट से शुरू कीजिए, अब ओम को है ना, ये आकार बनाई अपनी कॉपी में, पहले लिखी ओम, फिर नीचे लिखी ओ और म, फिर इसे और तोड़ा तो ओ, ओ, म, है ना, और तोड़ा गया, तो अ, उ, ओ, ओ, म, हैगे नी, मैं कहना क्या चाहरा हूँ कि ओम की जो महंता है, वो कितनी है, जैसे ही ओ, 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 ओ ओ, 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 ओ सिर्फ रह जाएगा ओम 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 और वो तब्दील हो जाएगा ओमाई ठीक है तो यह क्या बना बना कxico नहीं पर्फेक्ट डाइमंड इक पर्फेक्ट डाइमंड आक्चुलि में क्या है एक इंफिनिटी खासाइन है था ना था ये इस तरह से ओम का रियाज होता है, आप सिर्फ इसे गले का exercise मत समझिएगा, ये संपूर्ण ब्रह्मांड है इसमें, पूर्ण ब्रह्मांड आ जाता है, complete universe, ओम में है, ओम की आकृती जो है, वो इसी में है पूरी, अब ओम को अगर मैं और अच्छे से समझाओ, ये तो अगर ओम का रियाज किया, तो इस ही डायमंड की तरह आप भी डायमंड बनोगे, देके नहीं, सिर्फ गोल्डी नहीं, डायमंड बनोगे, invaluable, invaluable मतलब extremely useful, जो बेशकीमती है, ठीके, सबसे जादा उपयोग होने वाला, तो वैसे आप बन जाओगे, इस ही डायमंड की तरह, अगर इस ओम के रियाज को उतनी ही साधना से किया, यही यह चीज है, देखिए, रियाज करना कोई बड़ी बात नहीं है, रियाज को सही डंग से करना, वो जादा बड़ी बात है, मैंने पहले भी पता है कि किसी भी समय कुछ भी खा लेने से शरीर नहीं बन जाएगा, नि हो जाएगा, नॉवल्स पढ़ते हैं भई हम तो, तो नॉवल्स से हमारे तो इंग्लिश अच्छी होनी चीए ना, अरे कचरे राइटर्स की अगर नॉवल्स पढ़ोगे तो कहां से अंग्रेजी अच्छी होगी, है ना, क्लासिक्स जब हम पढ़ते हैं, तो उनसे ग्यान तो हर किताब useful नहीं है, ये नहीं कि books are always useful, हर किताब useful नहीं है, गलत किताबें पढ़ते रहोगे तो उससे कहां से ग्यान बढ़ेगा, ठीक है, तो रियाज को सही डंग से करना सीखो, कि ओम को रियाज करना है तो इस तरह से करना है, इसमें और भी गहराई में जाएंगे, पर फिलाल आपको ये समझ रहा है कि किस तरह से, तो अभी steps आप समझ गएं, ओम के रियाज के क्या है, पहला बताओ मुझे एक ही सांस में एक एक अक्षर आना चाहिए, ठीक है, दूसरा एक ही सांस में पांचों अक्षर आने चाहिए, तीसरा step एक ही सांस में दस अक्षर जाने चाहिए, यानि वही अक्षर पांच अक्षर दो बार, फिर उनकी गती बढ़ाते रहनी है, अब वो लएके साथ करोगे, तो एक गुना, दो गुना, तीन गुना, चार गुना, पांच गुना करोगे, तो कितना भी गुना जा सकते हो, और बे लएक करोगे, बिना गती बढ़ा दो, हैना, या आप कुछ भी बोल रहे हो, भली गती बढ़ा, चाइनीज नहीं बोलनी है, ठीक है, ये बोलते समय वो पांच अक्षर स्पष्ट होने चाहिए, जैसे इस गती तक मैं इन पांचों को स्पष्ट बोल सकता हूं, साफ बोल सकता हूं, अगर आपक इस से कम गती में ही इनका प्रनेंसियेशन बिगड रहा है, तो अहु, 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 एना, और उसके बाद का स्टेप, अहु, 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 अहु. इसलिए मैंने वो त्रिकौण बनवाया आपको, कि किस किस स्टेज पे जब गती बढ़ जा शुरू करेंगे